रिवीजन एवरिफिंग में एक बार फूर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत हैं तो कैसे हैं आप लोग आप सब बहुत ही अच्छे होंगे देखें इतिहास का जो आज का हमारा टॉपिक है वो है महतोपूर युद्ध तो इतिहास में कौन-कौन से महतोपूर हुआ था क्योंकि देखिए दस अन्य कभीले थे यानि इसी के नाम पर यहां पर दस राज युद्ध नाम रखा गया और इसमें जो सुदास थे वो विजय हुए फिर अगला है हाइडे स्पीज या वितस्तता का युद्ध यह वितस्तता जो है यह जेलम नदी का पुराना नाम है यह सिकंदर वा पोरस के मद्ध हुआ था और कब हुआ था तो 326 इसवा पूर्व में हुआ था इसमें सिकंदर विजय हुआ और पोरस हार गये थे ठीक फिर अगला है कलिंग आक्रमण यह असोप ने 261 इसा पूर्व अपने राजिया विशे के आठवे वर्ष किया था ठीक है फिर अगला है गौड या बंगाल पर आक्रमण हर स्वर्धन द्वारा गौड सासक ससांक पर यह युद्ध किया गया थे यानि जो गौड यानि बंगाल के सासक थे वो ससांक थे उस समय पे जिस समय हर स्वर्धन ने उस पर आक्रमण किया और इसमें हर स्वर्ध विजाई हुए ठीक फिर अगला है सोमनाथ की लूट ये महमूद गजनवी द्वारा 1025 इसवी में सोमनाथ में लूट पार्ट की गई थी फिर अगला है मुहम्मद बिन कासिम 712 इसापूर्व में सिंध्र पर इसने आक्रमण किया था तो उस समय जो सिंध्र के राजा थे वो दाहिर थे तो सबसे पहला जो अरब आक्रमरकारी था वो यही था मुहम्मद बिन कासिम फिर अगला है तराइन का युद ये 1191 इसवी में प्रतिवी राज चोहान और मुहम्मद गौरी के मद्ध हुआ था इसमें मुहम्मद गौरी पराजित हो गया ठीक फिर अगला है तर दावर का युद ये 1194 इसवी में हुआ था ये मुहम्मद गौरी और जैचंद के मद्ध हुआ था और जैचंद भी इसमें पराजित हो गया फिर अगला है अलाउद दिन खिल जी इसने कौन-कौन से युद किये है सबसे पहले है गुजरात विजए 1297-98 के मद्ध उस समय गुजरात के सासक रायकण्ड थे फिर है रनथंभार का युद ये 1301 इसवी में हुआ उस समय रनथंभार के जो सासक थे वो हम्मीर देव थे फिर अगला है चिताओगडु यहाँ ये युद 1393 इसवी में हुआ था और इस समय चिताओड़ के राजा राजा रातन सिंग थ 307 इसवी में और जो देवगिरी थी वहां के शासक रामचंद्र देव थे फिर है वारंगल 1309 इसवी में यहां के सासक प्रताप्रूद्र दे थे फिर उसके बाद है पानिपत का प्रथम युद्ध जो की 1526 इसापूर्व में इबराहिम लोदी और बाबर के मध हुआ था इस युद्ध बाबर और राणा सांगा के मध हुआ था बाबर इसमें विजय हुआ फिर है चंदेरे का युद्ध 1528 इसवी में इसमें भी बाबर विजय हुआ थिक फिर अगला है घागरा के युद्ध 1529 इसवी में यह बाबर और अफगानों के मध हुआ था और इसमें भी बाबर विजय हुआ ठीक फिर अगला है चौसा का युद्व जो कि 1549 इस्वी में हुआ था ये हुमायू और सेरसाह के मद्व हुआ था इसमें जो हुमायू थे वो भाग लिए मतलब कि युद्व छोड़के भाग लिए क्योंकि वो पराजित होने वाले थे फिर अगला है ब खुद को दिल्ली का सुल्तान खोशित कर लिया फिर है मच्छिवाडा का युद्व जो कि 1555 इस्वी में हुआ था हुमायू और अफगान सर्दार हैबत खान और तातार खान के मद्व इसमें हुमायू विजय हुआ फिर अगला है सरीहिंद का युद्व ये भी 1555 इस्वी भारत का शासक फिर से बन गया फिर अगला है पानीपत का दुती युद्व ये अकबर और हेमू के मद्व हुआ था उस समय अकबर के साइड से जो इनके सरक्षक थे बैरम खा वो युद्व लड़ रहे थे फिर अगला है अकबर का आमेर पर आकरमड ये 1562 इस्वी में हु अकबर और वहां के राजा उदय सिंग के बीच हुआ था फिर इसके बाद 1576 में हुआ हल्दी घाटी का युद्व इसमें अकबर और राणा प्रताप के बीच में यह युद्व हुआ था ठीक है फिर अगला है मेवार या चित्तोर अवियान ये 1615 इस्वी में जहांगीर द्वारा किया गया था और इस समय जो मेवार के शासक थे वो अमर सिंग थे देखिए जब पहले अकबर ने मेवार अवियान किया था तो उस समय राजा उदय सिंग थे लेकिन उसके बाद जब जहांगीर ने ये अभियान किया तो उस समय जो शासक थे वो अमर सिंग थे य अगला है प्लासी का युद्ध ये 1757 ईसवि में रोबर्ट क्लाईव वो सिराजुद दॉल्ब के मद भुआ था ये बंगाल का नवाब था ठीक फिर, अगला है बक्सर का युद्ध ये 1764 ईसवि में हुआ था इस समय अंग्रेजी सेना का जो नेत्रितो था वो हेक्टर मुन्रो कर रहा था और ये तिलगुट सेना के मद हुआ था कौन जो बंगाल के नवाब थे वो अवद के नवाब और दिल्ली के सुल्तान इन तीनों ने मिलकर तिलगुट सेना बनाई और इनसे युद्ध किया और प्रिम्र में तिल्गुट से ना, हार गई, Peki? फिर है वेदरा का युद्ध, ये अंग्रेज और डचो के मध्ध 1769 हिस्वी में हुआ था, फिर अगला हेवानडिवास झाल झाल